सुप्रभातम। आज हम लोग पाँचवीं कक्षा के पाठ्यक्रमानुसार धातु रूपों का पुनः अभ्यास करेंगे। धातु किसे कहते हैं? क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। जैसे पठ, पढ़ना, हंस, हंसना, लिख, लिखना आदि। क्रिया किसे कहते हैं? जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का बोध हो उसे क्रिया कहते हैं। जैसे पढ़ना, लिखना, हंसना, बोलना आदि। इन्हें संस्कृत में धातु कहते हैं। काल को संस्कृत में लकार कहा जाता है। लट लकार वर्तमान काल। वर्तमान काल को संस्कृत में लट लकार कहते हैं, प्रेजेंट टेंस। पट धातु लट लकार वर्तमान काल। संस्कृत भाषा में तीन पुरुष होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष। प्रथम पुरुष जिसके विषय में बात की जाए उसे प्रथम पुरुष कहते हैं। प्रथम पुरुष के कर्ता हैं सह, तौ, ते, सा, ते, ता आदि। अर्थात प्रथम पुरुष के कर्ता अनंत हैं, जैसे रामः, मोहनः, सीता, गीता, एषः, एतौ, एते आदि। मध्यम पुरुष के कर्ता हैं त्वं, युवाम, यूयम। त्वं तुम, युवाम तुम दो, यूयम तुम सब। सुनने वाला मध्यम पुरुष कहलाता है, बोलने वाला उत्तम पुरुष कहलाता है। उत्तम पुरुष के कर्ता हैं अहम मैं, आवाम हम दो, वयम हम सब। आज हम लोग प्रथम पुरुष के कर्ता के साथ क्रिया का प्रयोग करेंगे। तो प्रथम पुरुष की क्रिया है पठति, पठतः, पठन्ति। और प्रथम पुरुष के कर्ता हैं पुल्लिंग में सः, तौ, ते, बालकः, बालकौ, बालकाः, इस तरह से। तो वह लड़का है, सः बालकः अस्ति। वे दो लड़के हैं, तौ बालकौ स्तः। वे सब लड़के हैं, ते बालकाः सन्ति। वह पढ़ता है, सः पठति। वे दो पढ़ते हैं, तौ पठतः। वे सब पढ़ते हैं, ते पठन्ति। लड़का पढ़ता है, बालकः पठति। दो लड़के पढ़ते हैं, बालकौ पठतः।
लड़के पढ़ते हैं, बालका पठन्ति। अब यहाँ है हस, हंसना, हसति, हसतः, हसंती। तो वह हंसता है, स हसति। वे दो हँसते हैं, तौ हस्तः। वे सब हँसते हैं, ते हसंती। वह लिखता है, सह लिखति। वे दो लिखते हैं, तौ लिखतः। वे सब लिखते हैं, ते लिखन्ति। वह जाता है, सह गच्छति। गम धातु से गच्छति। वे दो जाते हैं, तौ गच्छतः। वे सब जाते हैं, ते गच्छन्ति। इसी तरह से स्त्रीलिंग में वह लिखती है, सा लिखती। वे दो लिखती हैं, ते लिखतः। वे सब लिखती हैं, ता लिखन्ति। वह फल है, तत् फलम अस्ति। वे दो फल हैं, ते फले स्तः। वे सब फल हैं, तानि फलानि सन्ति। वह गिरता है, तत् पतति। वे दो गिरते हैं, ते पततः। वे सब गिरते हैं, तानि पतन्ति। स्त्रीलिंग में वह लड़की है, सा बालिका अस्ति। वे दो लड़कियाँ हैं, ते बालिके स्तः। वे सब लड़कियाँ हैं, ताः बालिकाः सन्ति। इसको याद कर लीजिएगा। वह पढ़ता है, सह पठति। वे दो पढ़ते हैं, तौ पठतः। वे सब पढ़ते हैं, ते पठन्ति। वह लड़का है, सह बालकः अस्ति। वे दो लड़के हैं, तौ बालकौ स्तः। वे सब लड़के हैं, ते बालका सन्ति। इसको लिखकर याद कर लीजिएगा।